अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे jkbopee 12th Based Paramedical GNM ANM और एमआरटी कोर्स के लिए जो Counseling Schedule है, Merit List है, वो कब आएगा उसके रिलेटेड हम बात करेंगे। किस तरीके से आपका जो Counseling Schedule बनता है, लेट क्यों हुआ इस साल, सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। और अब आपको फर्दर क्या करना चाहिए जिससे जो Merit List है वो जल्दी आ जाए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे व्हाट्सएप या टेलीग्राम पे जुड़ना चाहते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से सबसे पहले मैं आपको पिछले साल की नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। Provision merit list of the candidates for admission to 12th based paramedical diploma including GNM course. तो यहाँ से आप देख सकते हो इनवाइटिंग ऑफ ऑब्जेक्शंस। तो ये नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आई है jkbopee की तरफ से, पहले यही नोटिफिकेशन आएगी। तो इसमें आपको लिखा गया होगा कि आप के डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से आपको कौन सी डिफिशेंसी है, कौन सी चीज़ आपने गलत की है फार्म में, तो वो आप करेक्ट कर सकते हो। उसके लिए आपको डेट्स वगैरह दिए जाएंगे, तभी ये प्रोविजनल Merit List पहले निकाला जाता है। तो यहाँ से आप देख सकते हो इसमें डेट्स दिए जाएंगे और आपको फिजिकली विजिट करना पड़ेगा jkbopee office और वहाँ से उस चीज़ को ठीक करवाना पड़ेगा। तो ये नोटिफिकेशन ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स गलत मार्क्स अपलोड करते हैं या जो उनके डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनमें कुछ एरर्स होते हैं जिसकी वजह से फिर फर्दर उनका एडमिशन नहीं होता है। तो ऑब्वियसली ये नोटिफिकेशन पहले आती है, उसके बाद आपका एडमिशन हो जाता है। तो मैं आपको बता दूं, जहां तक मुझे लगता है इस साल आपकी जो काउंसलिंग है वो ऑनलाइन होने वाली है, ऑफलाइन से शिफ्ट। तो मैं आपको बता दूं, इसीलिए मुझे लगता है थोड़ा लेट हो रहा है, थोड़ा टाइम लग जाएगा इसके लिए, क्योंकि जो सॉफ्टवेयर वगैरह डेवलप करना होता है इसके लिए और जो लिंक वगैरह बनानी पड़ती है उसमें टाइम लग जाता है। फिर कोर्सेज़ को ऐड करना, आपको ऑलरेडी पता है कि 12th Based Paramedical में डिप्लोमा में बहुत सारे कोर्स होते हैं। जहाँ तक मुझे लगता है शायद आपकी काउंसलिंग जो है वो ऑनलाइन हो जाएगी, तो तभी आपका जो अभी तक नहीं आया है Merit List। बाकी Merit List बनने में टाइम इसलिए भी लगा होगा क्योंकि आपको ऑब्वियसली पता है कि jkbopee के थ्रू बहुत सारी काउंसलिंग्स होती है, चाहे आप बी फार्मेसी का ले लो, चाहे आप नीट का ले लो या B S C nursing paramedical technology course का ले लो, तो ऑब्वियसली बहुत सारा लोड होता है jkbopee पे, तो आप उन पर अभी ब्लेम नहीं कर सकते हो, उनको बहुत सारे डिपार्टमेंट्स का देखना पड़ता है। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि इस साल आपको हर किसी को सीट मिल जाएगी। इसमें इस साल लगभग 13,000 फार्म्स आए हैं और जो सीट्स है वो 14,000 है। तो मैं आपको बता दूं कि हर किसी को सीट मिलेगी, तो कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। आपका जो Counseling Schedule है वो जल्दी आ जाएगा। जब मैंने उनसे कंटेक्ट करने की कोशिश की तो वहाँ से उन्होंने मुझे डायरेक्टली यही बताया कि एक वीक में आ जाएगा। वो हर टाइम यही बोलते हैं, वो किसी को ऑफिशियली नहीं बोलते कि कब आ जाएगा, लेकिन इतना कन्फर्म है कि आ जाएगा। अब मैं यही उम्मीद रखूँगा कि आपका जो Counseling Schedule है वो ऑनलाइन चले। पहले Merit List आएगा, फिर आप डॉक्यूमेंट्स वगैरह ठीक करवा सकते हो अगर आपको कोई गलती हुई है। तो यहाँ से आप देख सकते हो ये Merit List आता है, इसमें आपका एप्लीकेशन नंबर, नेम और यहाँ से आप देख सकते हो कितने पॉइंट्स हैं आपके, फिर किस किस कोर्स में आपने येस किया है और ये भी यहाँ पे दिखाता है, और कैटेगरी कौन सी है। और यहाँ से आप देख सकते हो अगर आपको कोई डिफिशिएंसी होगी D one, D two, D three, तो डी सिक्स तक जो भी कैटेगरी अगर आपकी कोई गलत होगी या कोई सर्टिफिकेट कोई गलत होगी तो वो आप ठीक कर सकते हो। उसके लिए डेट्स वगैरह आपको इसमें मेंशन किए होते हैं, तो उसी टाइम शेड्यूल के हिसाब से आपको विजिट करना होता है जेके ऑफिस, वहाँ से आप ठीक करवा सकते हो। तो ये आपके लिए एक फ़ायदा है। लेकिन ये जो Merit List है ये अभी तक नहीं आया है।
मैं आपको बता दूं इसको थोड़ा बहुत टाइम लग जाएगा, एक वीक भी लग सकता है या आज भी या कल भी, किसी भी टाइम में रिलीज़ हो सकता है, किसी को पता नहीं है। बाकी आपको वेट करने की ज़रूरत है। लेकिन आपके लिए एक अच्छी अपडेट ये आ रही है कि जो आपकी काउंसलिंग है वो शायद ऑनलाइन हो जाए इस साल, तो आपको jkbopee ऑफिस विजिट नहीं करना होगा। और इसमें डिस्ट्रिक्ट वाइज कॉलेज होते हैं, आपको ऑलरेडी पता है। तो ओबियसली जो ऑनलाइन काउंसलिंग होगी उसमें बहुत सारे कोर्स और कॉलेज ऐड करने पड़ेंगे, तो वो सॉफ्टवेयर डेवलप करने में और लिंक बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है टेक्निकल डिपार्टमेंट को। तो अगर वो हुआ देन बेस्ट है। अब अभी तक लगभग दो मंथ हो गए, अभी तक नहीं आया है, वो आपको ऑलरेडी पता है। लेकिन ये भी आपके फ़ायदे के लिए ही कर रहे हैं ताकि एक बार में अगर वो सॉफ्टवेयर बन जाए तो अगले साल भी फिर आसानी हो जाएगा इनको। तो ऑब्वियसली पिछले साल भी उनने जो किया था बीएससी नर्सिंग का ऑनलाइन, तो इस साल भी अब वो कर रहे हैं। उससे पहले कभी ऑनलाइन हुआ नहीं था, तो अब हर किसी चीज़ में ये ऑनलाइन शिफ्ट कर रहे हैं। तो आई होप कि ये ऑनलाइन हो जाए। जब नोटिफिकेशन आएगी मैं आपको सबसे पहले प्रोवाइड करूंगा। चैनल के साथ जुड़े रहना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मैंने सोचा मैं आपको ये अपडेट दे दूं क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स ने मुझे मैसेज की थी, बोला था इस रिगार्डिंग कि प्लीज़ इस पर वीडियो बनाओ, हमें कोई अपडेट नहीं दे रहा है तो इसका क्या होगा। तो ऑब्वियसली अभी मैंने जो आपको अपडेट दिया, आप यही जहन में रखो कि जल्दी आएगी नोटिफिकेशन, डेट वगैरह किसी को पता नहीं होता है, तो पता चल जाएगा तो मैं आपको सबसे पहले प्रोवाइड कर दूँगा। इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना अपने दूसरे दोस्तों तक। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी और टॉपिक पर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।